Hey friends, welcome back to Desi flavour. और आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस खीर की रेसिपी। और ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी खीर है क्योंकि हम इसमें चीनी का यूज़ नहीं करेंगे। ये देखिए कितना टेस्टी और यम्मी लग रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के हम स्टार्ट करते हैं गुड़ वाली खीर बनाना। तो सबसे पहले इसके लिए मैं यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स ले रही हूँ। मैंने लिया बादाम, किशमिश, काजू और पिस्ता। आप अपने पसंद के हिसाब से कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिए खीर वाली राइस। इसको हम बंगाली में गोविंदो भोग राइस बोलते हैं। हिंदी में मुझे पता नहीं है इसको क्या बोलते हैं, आपको अगर पता है तो आप बताइएगा। गोविंदो भोग राइस स्पेशली हम खीर के लिए यूज़ करते हैं और आपके पास अगर ये अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी राइस यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ किलो दूध रख दिया बॉईल करने के लिए और हाफ़ कटोरी से भी कम राइस को मैंने वॉश करके रख दिया है। पहले हम दूध को बॉईल करेंगे, उसके बाद हम राइस डालेंगे। खीर बनाते वक्त हमें थोड़ी थोड़ी देर में इसको चलाते रहना है, वरना वो नीचे से जो है जलने का डर रहता है, इसलिए ध्यान रखिएगा और थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहिएगा। तो यहाँ पे दूध में उबाल आ चुका है। यहाँ पे मैं अब राइस जो है वॉश करके रखे थे वो मैं इसमें डाल दे रही हूँ और इसको हम मिक्स करेंगे और इसको थोड़ी थोड़ी देर में चलाती रहूँगी और जो गैस का फ्लेम है वो मीडियम टू लो कर दूँगी। खीर को हमें हाई फ्लेम पे कुक नहीं करना है, हम मीडियम टू लो में ही कुक करेंगे और इसमें टाइम लग जाता है, forty to fifty minute minimum लगता है। खीर को हम जितनी देर कुक करेंगे दूध का टेक्सचर थिक होता रहेगा और क्रीमी टेक्सचर होता है और खीर बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होती है। बट ध्यान रखना है हमें कि हमें इसको बीच-बीच में चलाते रहना है ताकि नीचे से ये जल ना जाए। खीर को बनने में अभी टाइम है, तो जब तक खीर अच्छे से बॉयल हो रही है तब तक मैं ड्राई फ्रूट्स कट कर लेती हूँ। आप अपने पसंद के अकॉर्डिंगली कोई भी ड्राई फ्रूट्स का यूज़ कर सकते हैं और अगर आपको इलायची पसंद है तो आप इसमें इलायची भी डाल सकते हैं किसी भी टाइम। और मुझे इलायची एकदम पसंद नहीं है तो मैं इसको अवॉइड कर रही हूँ। और ये देखिए राइस जो है वो कुक होना स्टार्ट हो चुका है, बट अभी इसमें टाइम लगेगा। हमें साइड से जो मलाई जमती जा रही है उसको भी मिक्स करते हुए चलाते रहना है। खीर तो सभी को बहुत पसंद होता है, बट बहुत सारे लोग बहुत सारे वेज में बनाते हैं, बट हम बंगालीज़ इसी तरह से बनाते हैं। और गुड़ वाली खीर जो होती है वो खाने में बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगता है। तो देखिए जितनी देर हम बॉयल कर रहे हैं साइड में मलाई वो जमती जा रही है, उसको हम मिक्स करते जा रहे हैं। और राइस जो है वो fifty to sixty percent cook हो चुकी है, पर अभी भी टाइम है, इसको हमें अभी और भी कुक करना है।
मैंने खीर को more than one hour cook किया है, तो मिनिमम आप 50 मिनट्स तक कुक कर सकते हैं। और ये देखिए खीर जो है ऑलमोस्ट बन चुकी है। तो आप अगर चीनी का यूज़ कर रहे हैं तो इस टाइम पे आप चीनी अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा, और मैं चीनी यूज़ नहीं कर रही हूँ तो इसलिए मैंने अभी मीठा नहीं डाला है। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ ड्राई फ्रूट्स, जिसमें काजू, बादाम, किशमिश और पिस्ता है। और इसको मैंने चॉप कर लिया है रफली। खीर में ड्राई फ्रूट्स बहुत ही अच्छे लगते हैं, तो आपको जितनी पसंद है उतनी डालिए। मुझे तो बहुत पसंद है खीर में ड्राई फ्रूट्स, तो मैंने इनको डालकर फिर से एक बार मिक्स कर लिए। और ये देखिए खीर बनकर रेडी है। और इसमें अब कमी है सिर्फ मीठे की, क्योंकि हम इसमें गुड़ का यूज़ कर रहे हैं तो गुड़ हम थोड़ी देर बाद डालेंगे। सबसे पहले हम करेंगे गैस का फ्लेम ऑफ, और यहाँ पे मैंने गुड़ अलग से निकाल लिया है। इसको मैं डालूंगी, बट थोड़ा सा जब खीर ठंडा हो जाएगा, एकदम ठंडा नहीं, मीडियम ठंडा हो जाएगा, तब हम गुड़ को डालेंगे। एकदम गर्म खीर में हम गुड़ डालेंगे तो गुड़ जो है फट जाएगा। कई बार ऐसा होता है कि किसी किसी का खीर गुड़ वाली फट जाती है, वो इसी रीज़न से कि एकदम गर्म दूध में गुड़ को डाल दिया जाता है, जिससे कि गुड़ जो है वो फट जाती है। तो इसलिए हमें इसको थोड़ा ठंडा करना है पहले मीडियम, और उसके बाद हमें गुड़ डाल के मिक्स कर लेना है। ये बहुत ही इजीली मिक्स हो जाता है। ये देखिए मिक्स हो गया है। और कभी भी गुड़ डाल के हमें बॉईल नहीं करना है खीर को, उससे जो है खीर फट जाएगा। बस इसी बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप गुड़ वाली खीर बनाएं तो गुड़ को हमेशा थोड़ा मीडियम ठंडा करके एंड में डालना है और उसके बाद हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और हमारी गुड़ वाली खीर जो है हेल्दी गुड़ वाली खीर बनकर रेडी है। ऊपर से मैं ऐड कर रही हूँ रफली चॉप किए हुए थोड़े से पिस्ता, और इसको भी हम मिक्स कर लेंगे। और अब गुड़ वाली खीर जो है एकदम बनकर रेडी है। और ये देखने में देखिए कितना टेस्टी और डिलीशियस लग रहा है। तो चलिए मैं इसको सर्व कर देती हूँ। और किसी को खीर ठंडी पसंद है, किसी को गर्म पसंद है, तो जैसे भी पसंद है आप उस तरह से खा सकते हैं। खीर पूरी सभी को बहुत पसंद आता है, मुझे भी बहुत पसंद है। तो फ्रेंड्स आप भी बनाइए घर पर बहुत ही इजीली गुड़ वाली खीर और सभी को खिलाइए। गुड़ तो वैसे ही बहुत हेल्दी होता है और सभी को बहुत पसंद आएगा। फ्रेंड्स I hope आपको मेरी ये गुड़ वाली खीर की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एक छोटा सा लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पर आप अगर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे के आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए आप सभी का thank you so much.